Assalamu alaikum friends, welcome to my channel. सोचते तो हम सभी बहुत कुछ है, लेकिन उस सोच को प्रैक्टिकल में बदलने के लिए हमें हिम्मत और हौसले की ज़रूरत होती है। तो मैंने जोश टॉक पे रक्षा दी को देखा और उनकी स्टोरी सुनी, तो मैं उनकी स्टोरी से बहुत इंस्पायर हुई
कि उन्होंने किस तरह से अपनी दो नन्ही बेटियों के साथ अपना यूट्यूब का स्ट्रगल किया और आज इस मुकाम तक पहुंची। तो फिर उनका ये कहना कि मैं कर सकती हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकते, आप कोशिश तो कीजिए, मैं आपके साथ हूँ, मैं आपको ज़रूर सपोर्ट करूँगी। तो इसी उनकी हिम्मत और हौसले की वजह से काम तो हम सभी करते हैं। फिर मैंने भी यही सोचा कि मैं भी, मेरे भी पास एक आर्ट है, मैं भी काम करती हूँ, मैं भी अपना ये आर्ट एक कला मैं अपनी बहनों को बता सकती हूँ। तो फिर मैंने भी उनकी इस स्टोरी से इंस्पायर होकर मैंने अपना स्टिचिंग का stitching tips and tricks with Ishrat इस नाम से चैनल स्टार्ट किया और आज मैं उन्हीं से मोटिवेट होकर
ये काम कर रही हूँ। हम यूट्यूबर्स को मोटिवेशन की बहुत ही ज़रूरत होती है और वो मोटिवेशन हमें मिल रहा है रक्षा दी से, क्योंकि हमने बहुत सारे यूट्यूबर्स का मोटिवेशन का वीडियो सुना, लेकिन जो समझाने का तरीका रक्षा दी का है वो कहीं और से नहीं मिला। जो इंस्पिरेशन हमें रक्षा दी से मिली वो और कहीं से नहीं मिली। रक्षा दी से जो मोटिवेशन मिला उससे तुरंत ही हमें हिम्मत और हौसला आ जाता है और हम डीमोटिवेट नहीं होते हैं, हमें कुछ करने की और भी हिम्मत आती है। तो ये देखिए, आज की वीडियो में हम बहुत ही अच्छा सा एक गले का डिज़ाइन देखेंगे, ड्रेस के गले का डिज़ाइन देखेंगे। ये देखिए, ये आठ बाय आठ का कैनवस लिए है, ऊपर ढाई इंच पे मार्क किए हैं, नीचे साढ़े छः इंच का हम गला लेंगे और हम हमेशा की तरह ढाई बाय साढ़े छः लेंथ का एक बॉक्स तैयार कर लेंगे। तो ये हो गया हमारा ढाई बाय साढ़े छः का एक बॉक्स तैयार। इसके अंदर अब हम गले की डिज़ाइन का शेप देंगे। जो भी हमें गले की डिज़ाइन चाहिए वो इस बॉक्स के अंदर हम मार्क करेंगे इस तरह से।
ये देखिए, अब हम इसको साइड से एक इंच की आउटलाइन के हिसाब में एक मार्किंग कर लेंगे और इस मार्किंग को हम कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा का जो भी हमारा कैनवस है उसको कट कर लेंगे। और इस कैनवस को एक स्क्वायर कपड़े के ऊपर रख कर उस कपड़े को हम फोल्ड करेंगे और कैनवस से आधा इंच मार्जिन रखते हुए हम कपड़े को भी कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से जिस तरह से हमारे गले का शेप है उसी शेप के बाजू से हम कपड़े की कटिंग कर लेंगे और उस कैनवस को हम कपड़े के ऊपर रख कर, कैनवस को हम कपड़े के ऊपर रख कर हम बहुत ही किनारी से उस कपड़े को कैनवस के साथ एक दूसरे के साथ अटैच कर लेंगे। कैनवस और कपड़े को हमारे गले के शेप के हिसाब में घुमाते जाना है और सिलाई करते जाना है। ये देखिए, और जहाँ पे हमारे कैनवस का डिज़ाइन की कॉर्नर आएगा वहाँ पे हम कपड़े को थोड़ा कट लगा लेंगे ताकि हमें कपड़ा फोल्ड के लिए, किनारी फोल्ड के लिए आसानी रहे। ये देखिए, इस तरह से हम कैनवस को कपड़े के अंदर फिक्स कर लेंगे और एक्स्ट्रा का जो भी कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे और हम सेंटर में एक सिलाई कर लेंगे। सेंटर से हम कैनवस को पक्का कर लेंगे ताकि हमारे गले की डिज़ाइन में, कटिंग में और सिलाई में कैनवस और कपड़ा हिले ना, इसलिए हम बीच की सेंटर की सिलाई लगाते हैं। ये देखिए, ये हमारे टॉप की कटिंग है। इसको हम सेंटर से फोल्ड करके रखेंगे। ये देखिए, ये डबल फोल्ड में हम इसको घड़ी करके रखेंगे और इसकी बंद बाजू की तरफ से हमारे कैनवस की भी बंद बाजू आएगी, गले के डिज़ाइन के कैनवस की बंद बाजू आएगी।
और इसको हम बहुत ही आराम आराम से जिस तरह से हमने गले की डिज़ाइन की मार्किंग किए हैं उसी तरह से हम उस गले की डिज़ाइन को कट करेंगे। शेप बहुत ही आराम आराम से और फिनिशिंग से और एक साथ ही नीचे के कपड़े के साथ कट होना चाहिए। बिगिनर्स को ये प्रैक्टिस से ही आएगा, इसके लिए बिगिनर्स को प्रैक्टिस की ज़रूरत होगी। ये देखिए, ये हमारा गले का शेप कट हो गया। और जैसे कि मैं हमेशा बताती हूँ, मुंडे का शेप मैं मशीन के ऊपर ही लगाती हूँ सिलाई करते वक्त। ये देखिए, ये हम मुंडे का शेप दे देंगे। जिसने मुंडे का शेप का वीडियो नहीं देखे वो आर्म होल की गोलाई का शेप मेरे वीडियोस के ऊपर जाके देख लीजिए, आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये हमारा आर्म होल का शेप भी कट गया और हमारा गले का शेप भी कट गया। इस तरह से अगर आप आर्म होल की कटिंग करेंगे तो आपके चेस्ट की फिटिंग बहुत ही अच्छे से बैठेंगी और हमारी स्लीव्स के अंदर कोई भी चुन्नी या घड़ी नहीं पड़ेगी। ये देखिए, अब हम हमारे जो ड्रेस का कपड़ा है उसको सीधा कर लेंगे। उसके ऊपर हमारा कैनवस का जो कपड़ा है उसको उल्टा रखेंगे। नीचे का कपड़ा सीधा रहेगा, ऊपर का कपड़ा उल्टा रहेगा और बहुत ही अच्छे से उसको एक दूसरे के ऊपर रखते हुए कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते हुए हम उसको सिलाई करते जाएंगे। सिलाई हमें गले की सिलाई एक ही मार्जिन से करनी है, मार्जिन कम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी हमारी डिज़ाइन अच्छे से निकल कर आएगी। ये जो सिलाई होती है इसी के ऊपर हमारे गले की ऊपर की फिनिशिंग जो होती है वो निकल कर आती है। इसी सिलाई के ऊपर डिपेंड होती है हमारी ऊपर के गले की डिज़ाइन की फिनिशिंग। ये देखिए, जिस तरह से हमारे गले का शेप है उसी तरह से हम सिलाई आराम आराम से करते जाएंगे और जहाँ पे कॉर्नर आएगा वहाँ पर हम सुई का पॉइंट जो है नीचे रखेंगे और कपड़ा घुमाते जाएंगे। और बहुत ही आराम आराम से गले की सिलाई हमको लगानी है।
ये देखिए, दाब हम ऊपर कर लेंगे, सुई का पॉइंट नीचे रखेंगे और कपड़ा कैनवस घुमाकर सिलाई आगे करते जाएंगे। ये देखिए, ये हो गई हमारी गले की एक दूसरे को अटैच करते हुए पहली सिलाई कंप्लीट। ये देखिए, अब हम इस गले की डिज़ाइन के अंदर सिलाई की बाहर बाजू में छोटे-छोटे से कट लगा लेंगे, थोड़ी-थोड़ी डिस्टेंस के ऊपर छोटे-छोटे कट लगा लेंगे ताकि हमारा ऊपर से गला जो है फिनिशिंग में अच्छे से आए। ये देखिए, अब हमारी जो कैनवस की पट्टी है हम उसको अंदर की बाजू फोल्ड करेंगे। हाथ से प्रेस करते जाना है और फोल्ड करते जाना है। और जहाँ पे हमारा कॉर्नर आएगा वहाँ पर हम कोई नोकीली चीज़ से हमारा कॉर्नर बाहर की तरफ बहुत ही फिनिशिंग से निकाल लेंगे। कॉर्नर निकालते वक्त बहुत ही आराम से निकालना है। ये देखिए, इसी तरह दूसरा कॉर्नर भी हम अच्छे से निकाल लेंगे। ये देखिए, और हाथ से अंदर बाजू की तरफ प्रेस करते हुए गले का शेप निकाल लेना है। ये देखिए, इस तरह से, इस तरह से हमारे गले का शेप निकल कर आया है। अब हम इसके किनारी के ऊपर बहुत ही फिनिशिंग से सिलाई लगाएंगे। कॉर्नर के ऊपर सुई का पॉइंट नीचे रखेंगे, दाब घुमाकर हम कपड़ा घुमा लेंगे और बहुत ही अच्छे से किनारी के ऊपर हमारे गले के शेप के हिसाब से हम सिलाई करते जाएंगे।
ये देखिए, ये हो गई हमारे गले की पहली सिलाई कंप्लीट। इस सिलाई के साथ हम अंदर की बाजू, अंदर की पट्टी को हाथ सिलाई करके हम इसको गले को छोड़ भी सकते हैं, लेकिन मैं इसके अंदर और दो तीन सिलाई, दो सिलाई और लगा लूँगी। बहुत ही करीब करीब और बहुत ही फिनिशिंग से अगर हम सिलाई लगाएंगे तो हमारा गला बहुत ही फिनिशिंग में और बहुत ही अच्छे से निकल कर आता है। तो ये देखिए, एक ही डिस्टेंस के साथ फिनिशिंग में हमको गले की सिलाई कंप्लीट करनी है। गले के शेप के हिसाब से हम कपड़े को घुमाते जाएंगे और सिलाई को कंप्लीट करते जाएंगे। तो इस तरह से हमारे गले की डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से निकल कर आएगी। प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस करें। और अगर आपको कुछ और डिज़ाइन देखनी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो उसका लेकर आऊँगी। ये देखिए, इस तरह से हमारा गला निकल कर आएगा। ये हो गई हमारे गले की पूरी सिलाई। बने रहे मेरे चैनल के साथ। Thanks for watching. Allah hafiz.